नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं सबका हालचाल पूछूंगा कि आप सब लोग ठीक ठाक हैं, और मैं परमात्मा से, भगवान से यही प्रेयर करता हूं कि आप सब लोग अपनी अपनी जगहों पर कुशल मंगल हों। अगर ठीक ठाक नहीं है तो फिर योगा स्टार्ट कर लें। <laughs> कर लें यार स्टार्ट, इतना रिक्वेस्ट करता रहता हूँ। चलो योगा की बाद में डिस्कशन करेंगे। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन डिस्कस करेंगे यूक्रेन के ऊपर, क्योंकि आज की डेट में हॉट प्रोडक्ट बन चुका है यूक्रेन, क्योंकि बाकी सारी कंट्रीज़ क्लोज हैं। क्योंकि आगे जब भी किसी भी कंट्री से बच्चों की जब रिफ्यूज़ल्स आती थी तो लोग उनको कहाँ भेज देते थे, सिंगापुर में या साइप्रस में भेज देते थे। तो अभी सिंगापुर साइप्रस बंद है, उसके कारण अभी जो बच्चों की अभी तादाद में रिफ्यूज़ल्स आई हैं, आइदर वो कौन सी कंट्रीज़ हैं, यूके हैं या व्हाट्सएवर कंट्री है, तो उनको बहुत सारे कंसल्टेंट रिकमेंड कर रहे हैं कि उनको हम यूक्रेन में भेज देते हैं। तो जो लोग यूक्रेन जाना चाहते हैं वो मेरी ये वीडियो ज़रूर देख लें, उसके बाद वो अपना डिसीज़न लें। सबसे पहले मैं ये बता दूं कि यूक्रेन जो कंट्री है एक प्रमोटेड कंट्री है। प्रमोटेड जिस कंट्री की एडवर्टाइजिंग आपको बहुत मिलेगी, जिसको लोग बहुत रिकमेंड करेंगे, तो वहाँ पर आप समझ जाएँ इसमें तो अभी कंसल्टेंट को ही बेनिफिट है, तो आपको कुछ नहीं मिल पाएगा। तो यूक्रेन प्रमोटेड कंट्री क्यों है? क्योंकि यूक्रेन जाने के बाद जो भी यूक्रेन पहुंचता है वो सबसे पहले एजेंट ही बन जाता है। इसका रीज़न भी क्या है? रीज़न ये है कि यूक्रेन के अंदर करप्शन बहुत ज़्यादा है और यूक्रेन का जो वीज़ा है वो हंड्रेड परसेंट मिलता है। ये समझ लीजिए, यूक्रेन का जो वीज़ा है वो कोई भी पर्सन अप्लाई करेगा तो उसको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। बट अभी ये मत सोच लेना कि मैं वहाँ से इनविटेशन मंगाकर यहाँ पे अप्लाई कर दूँ तो आपको वीज़ा मिल जाएगा। आप वहाँ से इनविटेशन स्टूडेंट का मंगा लेंगे या वर्क परमिट का मंगा लेंगे या बिजनेस का मंगवा लेंगे तो यहाँ अप्लाई करेंगे, रिफ्यूज़ कर देंगे। विदाउट ब्राइब, विदाउट रिश्वत, तब तक आपको ये वीज़ा नहीं मिलेगा। मतलब ये लेकर चलिए कि यूक्रेन के सिर्फ वीज़ा के जो चार्जेस हैं, तो उसके जो चार्जेस हैं पचहत्तर हज़ार से लेकर दो दो लाख रुपया सिर्फ वीज़ा स्टैंपिंग का यहाँ पर लोगों को, उनके एजेंट्स को और कंसल्टेंटों को देना पड़ता है। और ये फैक्ट है, ये कोई मैं आपको वैसे फेक चीज़ नहीं बता रहा, क्योंकि अगर आप वैसे अप्लाई करेंगे आपको यूक्रेन एम्बेसी वीज़ा रिफ्यूज़ कर देगी। तो इतने इतने पैसे दे के पहले तो वीज़ा स्टैंपिंग करवाना पड़ता है, उसके बाद उसके बाद कहानी क्या है। और यूक्रेन में जो यूक्रेन कंट्री है वो बहुत सारे बच्चों को डिपोर्ट बहुत करती है। ये दिमाग में लेकर चलना है। एक तो वीज़ा आपका मिल गया है, वीज़ा मिलने के बाद अभी आपका लक है। इसमें मैं MBBS वाले बच्चों की बात नहीं कर रहा, MBBS वाले जो बच्चे हैं उनको वहाँ की जो इमिग्रेशन है डिपोर्ट नहीं करती है, बहुत ही एक्सेप्शनल है। लेकिन जो लोग वहाँ पर पढ़ने के लिए जाते हैं, another studies like language course करने के लिए यूक्रेन जा रहे हैं, जहाँ जो पढ़ने के बहाने लगाकर वहाँ से इनविटेशन मंगा लिया है बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री करने के लिए, लेकिन एज किसकी तीस साल की है, पच्चीस साल की है, या पैंतीस साल की है, या चालीस साल की है, तो उनको नब्बे परसेंट वहाँ की जो इमिग्रेशन है डिपोर्ट कर देगी। वहाँ पर भी करप्शन है। तो एंट्री के नाम पर भी बच्चों से हज़ार हज़ार यूएस डॉलर से लेकर दो दो हज़ार डॉलर वहाँ के एजेंट मांगते हैं। एक तो ये ड्राबैक है। और तीसरा, लोग ये बच्चों को बताकर भेज देते हैं कि वो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। ये बिल्कुल गलत है, ये यूरोपियन कंट्री नहीं है यूक्रेन, ये अपने माइंड में लेकर चलें। और क्या बच्चों को मोटिवेट करके भेजते हैं, ये बताकर भेजते हैं कि वहाँ पर आप शेंगन में वैसे ही चले जाएंगे, बस में बैठ के या ट्रेन में बैठ के। तो वहाँ से अगर आपने किसी भी कंट्री में जाना है शेंगन की, तो आपको प्रॉपर वीज़ा लेना पड़ेगा। तो ये मैंने आपको ये सारे इफेक्ट बता दिए हैं। और बच्चों के अंदर पेशेंस नहीं होती, शॉर्टकट बहुत रखते हैं। और लोग क्या करते हैं, वहाँ जाते ही बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश करते हैं। जो बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश करते हैं वो आज की डेट में जेलों में सड़ रहे हैं लोग, जो वहाँ से जिन लोगों ने बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश की है। तो उनको भी वार्निंग है, जो लोग इलीगली किसी भी कंट्री से बॉर्डर क्रॉस करके दूसरी कंट्री में जाते हैं, वो अपने कैरियर के साथ, अपनी लाइफ के साथ खेलते हैं। उनसे तो मेरी स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन है, ऐसा काम मत करें। तो यूक्रेन जाने से पहले ये मेरी वीडियो ज़रूर देख लें। जो बच्चे यूक्रेन जाना चाहते हैं तो उनको भी ये वीडियो मेरी ज़रूर शेयर करें। तो अभी दूसरी कहानी क्या आती है कि वहाँ लोग ये झांसा देकर भेजते हैं कि आपको मैं वहाँ पर पचास हज़ार की, चालीस हज़ार की, सत्तर हज़ार की, लाख रुपए की जॉब दिलवाऊँगा। तो वहाँ पर जॉब लेना it is very difficult, easy नहीं है। इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, लैंग्वेज आती नहीं है। अगर जॉब मिल भी जाएगी बीस हज़ार तीस हज़ार इससे ज़्यादा नहीं कमा पाएंगे। पहले तो मैं यही कहूँगा मिलेगी नहीं। लेकिन यूक्रेन में हमारे MBBS के बच्चे बहुत जाते हैं, जो हमारी यहाँ पर लोग हैं, फैमिलीज़ हैं, हाईली एजुकेटेड डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, या सर्विस सेक्टर्स में हैं, या बिजनेसमैन हैं, उनके बच्चे MBBS करने के लिए यूक्रेन बहुत जाते हैं, क्योंकि MBBS का वहाँ पर एडमिशन बहुत ही ईजी है और इंग्लिश में है वहाँ की MBBS। MBBS से रिलेटेड मेरी यूक्रेन की बहुत सारी वीडियोस देख सकते हैं। इवन उन वीडियोस में भी मैं बता रहा हूँ कि यूक्रेन में अगर आपका बच्चा MBBS करने के लिए जाता है तो जो MBBS को प्रमोट करते हैं कंसल्टेंट, वो पच्चीस पच्चीस सौ डॉलर से तीन तीन हज़ार डॉलर की सिर्फ अपने वन टाइम सर्विस चार्जेस ले रहे हैं। तो आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि यूक्रेन की डिमांड कितनी है।
तो लेकिन ऐसा नहीं है कि आप यूक्रेन से आगे कनाडा निकल जाएंगे, वहाँ से यूके निकल जाएंगे, वहाँ से जर्मनी चले जाएंगे, पोलैंड बॉर्डर या हंगरी बॉर्डर साथ में लगा हुआ है तो वहाँ पर बढ़ जाएंगे। It is impossible without legal visa, without आपके पास शेंगन वीज़ा नहीं है तो आप यूक्रेन से आगे नहीं निकल पाएंगे। तो अगर आप हमारे थ्रू किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं तो मैं उसका फैक्ट बताता हूँ। किसी भी कंट्री में अगर किसी ने जाना है, लेकिन फैक्ट बताने के भी बावजूद लोग हमें उंगली करते रहते हैं। अभी किसी को हमने भेज भी दिया तो वहाँ जाने के बाद फिर कहा यार जॉब नहीं है, तो पहले बता दिया भाई जॉब नहीं है, वहाँ पे क्या करने जाना है। तो मानते हैं नहीं है, नहीं जी हम देख लेंगे, हमारे रिश्तेदार है, मेरा दोस्त है, वो कहता है आ जाओ। तो जो वो पहुँचता है वहाँ पर, वो जाके वहाँ एजेंट बन जाता है, वो अपने लोगों को बुलाना स्टार्ट कर देता है। जैसे साइप्रस में है स्टूडेंट पहुँचते हैं वहाँ पर, या सिंगापुर में जब स्टूडेंट पहुँच जाते हैं वो भी एजेंट बन जाते हैं। कहते हैं कोई नहीं, अभी मैं तो पहुँच गया हूँ, मैं अपने और दो चार दोस्त बुला लूँ ये झांसा देकर साइप्रस में या सिंगापुर में कि आ जाओ यार, यहाँ पे बहुत बढ़िया लाइफस्टाइल है और बहुत अच्छी तनख्वाह मिलती, चालीस पचास हज़ार रुपया कमा सकते हैं। बस वो अपने चार पांच दोस्त उतारता है, अपने पैसे पूरे कर लेता है। इसी तरीके से वहाँ काम तो है नहीं उन कंट्रीज़ में, तो वो वहाँ जाकर ईजीली लोग एजेंट बन जाते हैं। वो भी यही सोचते हैं कि चल यार मैं तो पहुँच गया हूँ, अभी मैं चार पांच लोग और उतारता हूँ, अपने पैसे पूरे करूँ। फिर वहाँ से वो आगे इधर उधर भाग जाता है जब काम होता नहीं है। तो यूक्रेन जाने से पहले अपने माइंड में ये ज़रूर रख लेना कि आपका लक होगा कि अगर आपको वहाँ एंट्री मिल जाए। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है। हर एक बच्चे को उसका एजेंट बताता नहीं है, वो तो सिर्फ उसको वीज़ा ही दिखाता है, देखो मेरे यूक्रेन के भी दस या बीस या पचास वीज़ा आ गए हैं, तो अभी आप भी चलिए, शेंगन कंट्री है, यूरोपियन कंट्री है। हाँ, वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ के जो यूक्रेन के सिटीजन हैं, they can travel any of the Schengen country without visa. उनको वीज़ा लेने की ज़रूरत नहीं है जिनके पास यूक्रेन का पासपोर्ट है। तो यूक्रेन में अगर आप भी जाना चाहते हैं, Crown Immigration तो कहेगी नहीं जाने के लिए, पर फिर भी आप जाना चाहते हैं तो Crown Immigration भी आपकी हेल्प कर देगी, लेकिन बताएगी फैक्ट कि ये सिचुएशन है। तो फैक्ट बताने के बाद भी लोग, मैंने फिर बताया कि उंगली करते हैं, यार आपने हमें भेज दिया यहाँ पर, आपने वहाँ भेजना था हमें आगे, आपने हमें यहाँ पे जॉब लगवानी थी, आपने वो ऐसे ऐसे झूठे ब्लेम भी लगाने स्टार्ट कर देते हैं सच्चाई बताने के बावजूद भी। इसलिए जिन बच्चों की डेस्टिनेशन यूक्रेन बन चुका है या जो बच्चा यू, बच्चे यूक्रेन जाना चाहते हैं, उन बच्चों से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये मेरी वीडियो ज़रूर देख लें। अगर आपके दोस्ती की भी दोस्त की भी डेस्टिनेशन यूक्रेन है, उसको भी मेरी ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। ये फैक्ट है, फैक्ट सुनने के बाद अपना डिसीजन लें, क्योंकि फैक्ट कोई भी सुनना नहीं चाहता। हर एक पर्सन लड्डू खाना चाहता है, आप चूपना चाहता है, वो ये चाहता है कि हमें फैक्ट मत बताओ, हमें तो सपने दिखाओ, ड्रीम दिखाओ। फिर क्या होता है, फिर लड़ाइयाँ, लिटिगेशन चलती हैं। लिटिगेशन क्यों चलती है कि हमारे बिजनेस में झूठ नहीं भी है तो उसमें भी हम झूठ पे झूठ बोलते रहते हैं हम, लेकिन Crown Immigration आपको फैक्ट बताएगी किसी भी कंट्री में जाने से पहले कि दिस इज़ द फैक्ट. अभी आप डिसीजन लें, अभी आपने करना क्या है। मैंने फिर बता दिया, वीज़ा के बहुत ज़्यादा चार्जेस हैं यहाँ पर, पचहत्तर पचहत्तर हज़ार से लेकर दो दो लाख रुपए वीज़ा स्टैंपिंग का है। उसके बाद आपकी एयर टिकट है, ये आपका नुकसान हो सकता है कल बाई चांस आपको यूक्रेन अगर वहाँ से डिपोर्ट कर देती है तो। इवन जब बच्चे वहाँ पहुँच जाते हैं, आधे बच्चों को वहाँ पे जो एजेंट लेने आते हैं वो ही पैसा लेकर भाग जाते हैं, क्योंकि यहाँ से उसके एजेंट ने ये बताया होता कि मेरा बंदा वहाँ पे आपको रिसीव करने आएगा, रिसीव करने के बाद आपने उसको ये पैसे देने, वो बेचारा पैसा देता, उसको वहाँ पर बेचारे को सर्विस नहीं देते, वो बेचारे इधर उधर ही घूमते रहते हैं अपने वीज़ा के ऊपर, ना उनकी बेचारों की टीआरसी देते हैं, ना उनको कोई आगे सर्विस देते हैं। ऐसी भी सिचुएशंस आती हैं। तो आपने जब भी ऐसी कंट्री में जाना है तो पूरे प्रिकॉशंस लेने हैं, अपने एजेंट से प्रॉपर लीगल एग्रीमेंट करके जाना है, वो आपको क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड करेगा उसको प्रॉपर पढ़ लेना है, पढ़ने के बाद साइन करने हैं, ताकि कल कोई ऐसी आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, जो उसने आपको ड्रीम दिखाए हैं वो आपके ड्रीम वहाँ जाकर फुलफिल ना हो। तो अगर आपने किसी भी कंट्री में जाना चाहते हैं, आपकी डेस्टिनेशन फॉरेन कंट्रीज़ में, पहले तो मैं कहूँगा जाने की ज़रूरत नहीं है, पर आपने हटना नहीं है, हमने भी सच्चाई बताकर भेजना है, तो हम भी फिर आपको बता देंगे कि ये सच्चाई है, अभी डिसीजन लें तो Crown Immigration आपकी हेल्प कर सकती है। इसी तरीके से हमारे YouTube चैनल के ऊपर इस टाइप से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोज़ हैं, अगर उनको भी देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ब्राउज़ करके देख सकते हैं। और साथ में मेरी ये भी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में लगे हुए बेल आइकन को ज़रूर पुश करें। उससे क्या होगा कि जैसी इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं डालूंगा उनके पास सबसे पहले पहुंचेगी जिन्होंने मेरे बेल आइकन को पुश किया होगा। तो लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी, इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.